जहां पैसा है वहां अमेरी है और जहां अमेरी है वहां अयासी ना हो ऐसा हो नहीं सकता ऐसे ही हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे देश के बारे में जहां के लोग अपनी अमेरी को दिखाने के लिए ऐसे ऐसे काम करते हैं जिससे देखने के बाद आप भी यही कहेंगे कि जिन्दगी हो तो ऐसी हो वरना ना हो। उन लोगों को अपने अमेरी का दिखावा करना बहुत पसंद होता है। दोस्तो हम जिस देश के बारे में बताने जा रहे हैं उस देश का नाम है दूबई। वीडियो सुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। साथ ही इस घंटे का बटन भी दबा दे। ताकि हमारी सभी इंटरस्टिंग वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। जादातर लोग जानवर से प्यार करते हैं इसलिए वे पैट अनिमल रखते हैं और वो पैट कुट्टे या बिल्ली होते हैं लेकिन दूबई की लोग कुट्टे या बिल्ली नहीं पालते उन्हें साथ खत्रों का इतना सौक होता है कि वे सेरों को पालना पसंद करते हैं। हमारे देश में लोगों को सोना पहनना पसंद होता है लेकिन दुबय के लोगों को सोना पहनना नहीं सोना चलाना पसंद है यहां की कार भी सोने की होती है दुबई में रोड पर गोल्ड कार दिखना आम बात है हर किसी को महगी कार और सांदार कार चलाने का सौक होता है मगर दुबई में एक ऐसा याड है जहां जैसे लोगों की सपनों की कार वहां कच्रे में यूज करी हुई पड़ी है और ये दुबई की सांदार सौकत को बढ़ाती है और यहां फरारी जैसी कारे धूल खा रही है दुबई में कई अमीर सेखों ने तो सोने के टॉयलेट्स भी बनवा रखे है हम आई फोन को भी महंगा समझते हैं और उसे यूज करके अच्छा फील करते हैं मगर यहां सोने के बने फोन की बहुत डिमांड है और इनके बटन में हीरे जड़े जाते हैं हमने एटियम में से रुपे निकलते तो देखा है मगर यहां गोल्ड की इतनी डिमांड है यहां गोल्ड के लिए एटियम बनाए गए हैं जिसमें से सोने के बिस्कित निकलते हैं हमारे याप पुलिस को सस्ती गाड़ी दी जाती है मगर दुबई में पुलिस को दुनिया की सबसे महंगी गाड़ी दी जाती है जिसमें लेंबोगिनी और फरारी भी शामिल है दोस्तों आपको दुबई की हमारी ये जानकारी कैसी लगी दोस्तों अगर आपको दुबई जाने का मौका मिले तो क्या आप दुबई जाना पसंद करेंगे हमें कमेंट बॉक्स में यस और नो करके जरूर बताएं और इसी तरह की रोमान्चक और हैसे में जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले